आज हम बनाएंगे राजस्थानी स्टाइल में मंगोड़ी और पापड़ की बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट सब्जी। तो फ्रेंड्स, अगर आपके घर में कोई भी सब्जी ना हो तो आप इस वाली सब्जी को बहुत ही आसानी से और बहुत ही जल्दी बना सकते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट भी बनती है और बनाने में भी बहुत ज़्यादा आसान है। तो अगर आप भी इस वाली रेसिपी को देखना चाहते हैं तो वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। तो देखिए शुरू करते हैं। तो उसके लिए मैंने ये एक छोटा बाउल मंगोड़ी ले ली है। तो आप लंबी वाली मंगोड़ी भी ले सकते हैं और कई जगह पर इसको मंगोड़ी कहा जाता है, कई जगह पर बढ़िया कहा जाता है, पर हमारे यहाँ पर इसको मंगोड़ी कहते हैं। और ये अदरक कूटने वाला मैंने इस ले लिया है और इससे देखिए ऐसे हम इसको मंगोड़ी को बारीक कर लेंगे। तो थोड़ा थोड़ा सा आप इसको दबाकर ऐसे इसको बारीक कर लीजिए। तो ज़्यादा बारीक नहीं करनी, बस इसी तरह का ही हमें इसे तैयार करना है। अब मैंने एक कुकर में आधा चम्मच के करीब ऑयल डाल लिया है। कुकिंग ऑयल कोई भी ले सकते हैं। और उसमें आप ये सारी बढ़िया डाल दीजिए और इनको हमें कम गैस पर भूनना है। तो इनको हमें थोड़ा-थोड़ा भूनना है जिससे इनका कच्चापन ख़त्म हो जाएगा। तो कम गैस करते हुए आप इसको लगातार चलाते हुए भून लें। इसका थोड़ा सा कलर चेंज हो जाना चाहिए, इतना ही हमें इसे गोल्डन ब्राउन होने तक भूनना है। तो देखिए इस तरह का हमें इसको करना है। अब इसमें मैंने ये गर्म पानी डाल लिया है। पानी आप इतना डालें जिससे ये मंगोड़ियाँ पानी में अच्छी तरह से डीप हो जाए, क्योंकि ये मंगोड़ियाँ बहुत ज़्यादा पानी पीती है। तो इस तरह से आप देखिए इतना पानी डाल लीजिए और पानी को आप गर्म ही डालें और इसको मिक्स कर कर अब हम कुकर को बंद कर देंगे। तो इस तरह से हमें इसमें तीन सीटी देनी है। तीन सीटी में हमारी ये मंगोड़ियाँ तैयार हो जाती है। तो आइए चलते हैं आगे, इसका मसाला तैयार करते हैं। उसके लिए मैंने एक ये बाउल ले लिया है और उसमें हम ये एक बाउल में इसमें दही डाल लूँगी। दही आप फ्रेश ही लें, खट्टी दही ना लें, नहीं तो सब्ज़ी का टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। तो आधा चम्मच इसमें मैंने ये लाल मिर्च ऐड कर ली है। मिर्च अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लें और आधा चम्मच ये हल्दी पाउडर डाल लें और आधा चम्मच मैंने इसमें नमक डाला है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लें। आधा चम्मच जीरा पाउडर और एक चम्मच मैंने इसमें ये बेसन डाला है। बेसन से इसकी ग्रेवी की थिकनेस बहुत अच्छी आएगी और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा। आधा चम्मच ये धनिया पाउडर भी ऐड कर लिया है। तो इस तरह से आप डालकर इसको मिक्स कर लीजिए। तो जब भी आप फ्रेंड्स आप दही वाली सब्ज़ी बनाते हैं तो उसमें बेसन को आप ज़रूर ऐड करें, क्योंकि बेसन से सब्ज़ी का टेक्सचर बहुत अच्छा आता है और सब्ज़ी का टेस्ट भी बहुत बढ़िया बनता है। तो ये राजस्थानी स्टाइल में हम बना रहे हैं, तो इसमें दही और बेसन आप ज़रूर ऐड करें। और इसमें अब ये मैंने पानी डाल दिया है। पानी डालकर इसको अच्छी तरह से मैं इसको फेंट लूँगी, जिससे ये मसाले और दही आपस में सारे मिक्स हो जाएंगे। तो इस तरह से आप देखिए मिक्स करते रहें। तो इस तरह ये मिक्स होने के बाद दही और मसाले सब ये आपस में एक दूसरे के साथ मिक्स हो जाएंगे। तो अब हमारे ये तैयार हो गए हैं। इसको हम एक तरफ रख देते हैं और आगे की सब्जी की ग्रेवी तैयार करते हैं। तो आधा चम्मच मैंने इसमें कुकिंग ऑयल डाल दिया है। ऑयल के गर्म हो जाने पर एक चम्मच ये जीरा डाल दिया है। जीरे के थोड़ा सा तड़क जाने पर अब हम इसमें राई को भी ऐड कर लेंगे। तो एक चम्मच के करीब मैंने इसमें ये राई डाली है। राई आप ज़रूर डालें, राई से सब्जी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो राई को भी थोड़ा सा तिड़कने दें। और ये मैंने एक चौथाई चम्मच इसमें हींग डाल दी है। तो इस तरह से हम इसको डालकर अब इसमें हम ये दो ये लाल मिर्च, सूखी लाल मिर्च ऐड कर लेंगे। और साथ ही मैंने ये दो हरी मिर्च भी इसमें ऐड कर ली है। मिर्च और तीखा आप अपने अकॉर्डिंग ही डालें, जैसा आप अपना खाते हैं उसी टेस्ट के अकॉर्डिंग आप इसमें तीखा मिर्च डालें। तो इस तरह से डालकर आप इसमें देखिए इसको अच्छी तरह से भून लीजिए और इसे मिक्स कर लीजिए। तो देखिए अब इसमें मैंने ये कड़ी पत्ते, पंद्रह का कड़ी पत्ते के करीब इसमें डाला है। तो ये आप कड़ी पत्ते ज़रूर ऐड करें राजस्थानी सब्जी में कड़ी पत्ते, और ये हींग का टेस्ट कुछ अलग ही आता है, तो इसमें ऐड ज़रूर करें। अब ये जो दही वाला मिक्सर मैंने तैयार किया था ये भी हम इसमें डाल देंगे। और जब आप दही वाला मिक्सर डालें तो गैस को आप लो ही रखें, तेज़ गैस पर नहीं डालें। तो इस तरह से आप दही डालकर और इसको लगातार चल चलाते रहें। दही हमने मसालों के साथ पहले ही मिक्स कर ली थी, इसलिए दही हमारी फटेगी नहीं। और फिर भी आप इसको लगातार चलाते रहें। तो थोड़ा सा इसको चलाते रहेंगे तो इसे जल्दी अच्छी तरह से हमारी ग्रेवी मिक्स हो जाएगी। तो देखिए अब इसमें थोड़ा सा उबाल आ गया है और इसके दो मिनट के लिए हम इसे गैस पर रख देंगे। तो इतने देखिए हमारी ये बढ़िया भी मंगोड़िया भी देखते हैं तैयार हो गई है क्या। तो तीन सीटी आने के बाद मैंने गैस को बंद कर दिया था। अब इसे निकाल कर देख लेंगे। तो इसको एक चम्मच से आप निकाल कर देख लीजिए और इसको थोड़ा सा दबा कर देख लीजिए कि ये तैयार हो गई है। अगर ये बिल्कुल दब रही है, सॉफ्ट हो गई है तो हमारी तैयार हो गई है। अगर इसमें कमी रहती है तो थोड़ा सा आप इसमें एक सीटी और दे सकते हैं। तो इस तरह से हमारी ये तैयार हो गई है। तीन सीटी में ये तैयार हो जाती है। तो अब हम हमारी ये ग्रेवी भी देख लेते हैं। दो मिनट हो गई है। तो ग्रेवी हमारी ये देखिए अब ये तैयार हो गई है। इसको थोड़ा सा मिक्स करके अब इसमें हम ये मंगोड़ियों को भी ऐड कर लेंगे। तो सारी मंगोड़ियाँ आप इसमें डाल लीजिए। तो इसको डालकर इसको भी मिक्स कर लीजिए। इसको चलाते रहें और देखिए अब इसको हम दोबारा से ढककर रखेंगे। उससे पहले थोड़ा सा हम ग्रेवी के अकॉर्डिंग इसमें पानी डाल लेंगे। जैसे आपको अपनी सब्जी में ग्रेवी रखनी है उसी अकॉर्डिंग आप भी पानी डाल लें। तो अब इसको ढककर हम दो मिनट के लिए और कम गैस पर रख देंगे। दो मिनट हो गई है और हमारी ये सब्जी देखिए ऑलमोस्ट तैयार ही हो गई है। तो इस तरह से देखिए सब्जी ने घी को भी रिलीज कर दिया है। तो ये हमारी तैयार हो गई है। बस इसमें अब हम, हमें कुछ ज़्यादा नहीं करना है। इसमें अब हम ये कस्तूरी मेथी डाल देंगे। एक चौथाई चम्मच मैंने ये कस्तूरी मेथी डाली है और एक चौथाई चम्मच ही इसमें मैंने ये गरम मसाला ऐड किया है। कस्तूरी मेथी आप ज़रूर ऐड करें। और ये एक पापड़ को मैंने भून लिया था। तो ये mangodi papad ki sabji है, तो इसमें पापड़ तो हम ज़रूर ऐड करेंगे। पापड़ से इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है, तो आप भी ज़रूर ऐड करें। तो इसको डालकर अभी हम, हमें इसे हल्का हल्का सा मिक्स कर लेना है, क्योंकि पापड़ सॉफ्ट होते हैं, वो जल्दी ही तैयार हो जाते हैं। तो इसको डालकर ज़्यादा नहीं चलाना है और गैस को मैंने बंद कर दिया है और इसमें धनिया के पत्ते भी डाल दिए हैं और हमारी ये सब्ज़ी अब ये तैयार हो गई है। तो ऊपर से मैंने इसके थोड़ा सा तड़का भी लगा दिया था। तो देखिए हमारी ये सब्ज़ी तैयार हो गई है और ये कितनी देखने में भी कितनी टेम्पटिंग लग रही है। तो आप भी इस वाली रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो आप इसे लंच में खाएं या डिनर में खाएं, किसी वक्त भी बनाएं, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। ये देखिए बिना प्याज टमाटर के हमने ये कितनी कितनी टेस्टी सब्ज़ी तैयार कर दी है। तो ये राजस्थानी स्टाइल की सब्ज़ी है, आप इस वाली रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। तो फ्रेंड्स, अगर आप वीडियो पर नए आए हैं तो वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में कुछ नई रेसिपी के साथ। Have a nice day friend, bye bye, enjoy.